गर्मा गर्म मसालेदार आलू का पराठा किसे नहीं पसंद होता, लेकिन कभी कभी इसे बनाने में पराठा जो है वो फटने लगता है, आलू बाहर आने लगता है। तो अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे इस टिप को ज़रूर फॉलो करें। एकदम सिंपल तरीके से आलू का पराठा कैसे बनाएंगे, वो भी डबल स्टफिंग के साथ, वो मैंने इस वीडियो में बताया है। तो अब कोई टेंशन नहीं है कि आलू पराठा बनेगा कि नहीं बनेगा, बनना ही है, सेकेंड थॉट ही नहीं रखे दिमाग में।
तो चलिए आज की सुपर टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
आलू पराठा बनाने के लिए चार मीडियम साइज़ के आलू को मैंने प्रेशर कुकर में चार सीटी में उबाल लिया है। इसका छिलका निकाल लेंगे और इसके बाद हम इसे मैश कर लेंगे। तो यहाँ पे आलू को मैंने मैश कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन, हरी मिर्च और धनिया पत्ता। तो अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं और लहसुन की जगह आप अदरक घिस के इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने छः लहसुन की कलियाँ ली है, इसे घिस लिया है। आप इसे बारीक काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो हरी मिर्च ली है मैंने और इसके साथ धनिया पत्ता। धनिया पत्ता थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल करें, उससे पराठे में अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर डाल देंगे, एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे, एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, यानी एक चौथाई छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी डाल दें। और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा आप इसमें हींग ऐड करें, हींग से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे ना आप टेंशन नहीं ले कि मसाले हमने कच्चे इस्तेमाल किए हैं, आलू में कैसा टेस्ट आएगा, एकदम पका हुआ टेस्ट आएगा, क्योंकि जब हम पराठे को सेकेंगे ना तो मसाले भी पक जाते हैं उसमें। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिला देंगे और ये हमारा मसालेदार आलू का मसाला जो है वो बन के तैयार हो गया है। अगर आपको पराठे को थोड़ा चटपटा बनाना है तो एक छोटी चम्मच आप इसमें आमचूर का पाउडर या फिर चाट मसाला पाउडर डाल दें। अगर आप चाट मसाला इस्तेमाल करें तो नमक की क्वांटिटी कम रखिए, क्योंकि चाट मसाला में नमक रहता है। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। आमचूर के पाउडर की जगह नींबू का इस्तेमाल नहीं करें, नींबू से ये खट्टा हो जाएगा। तो ये हमारा मसाला बनके तैयार हो गया है। अब हम क्या करते हैं, डो बना लेते हैं। तो उसके लिए एक परात में मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है, आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और एक चम्मच तेल डाल देंगे। इससे डो जो है वो सॉफ्ट होता है। तो एक छोटी चम्मच के करीब हम यहाँ पे तेल डाल देंगे। तेल की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला दें इसे अच्छे से। जैसे ही तेल और नमक अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसमें पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। ध्यान रहे, जब भी आप कोई भरवा पराठा बनाएं, मतलब कोई भी स्टफ्ड पराठा बनाएं ना, तो उसके डो को सॉफ्ट गूंदे, क्योंकि अगर डो जो है वो हार्ड रहेगा तो पराठे भरने के बाद जब आप उसे रोल करेंगे तो फटने लगेंगे, और अगर इसे सॉफ्ट रहेंगे ना तो वो स्टफिंग के साथ साथ स्ट्रेच होता है तो पराठे आपके फटेंगे नहीं। तो ये टिप आपको हमेशा ध्यान रखना है। तो अब हम क्या करेंगे, इस डो को ऐसे ढक के पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे। पाँच सात मिनट बाद हम इसे वापस एक बार गूंद लेंगे और ये हमारा डो जो है वो बन के तैयार हो गया। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्मूथ है। तो अब हम इसकी लोई बना लेंगे और चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो आज के इस वीडियो में हम दो तरीके के पराठे बनाएंगे। एक जो सबके लिए बहुत ही ईजी होगा कि अगर आपका पराठा फट जाता है तो आप इस तरीके से बनाएं, और दूसरा जो हमारी ट्रेडिशनल रेसिपी है। तो पहला तरीका जो मैं आपको बताऊंगी वो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो सबसे पहले लोई को क्या करेंगे कि हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा के रोल कर लेंगे।
आलू पराठा एक ऐसी डिश है जो अगर अच्छे से नहीं बने तो खाने में मज़ा नहीं आता है। तो आज मैंने जो सिंपल तरीका लाया है उससे आप कभी भी आलू पराठा बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पे लोई को पहले ऐसे रोटी जैसा रोल कर लें और उसके बाद आलू के मसाले को एक साइड ऐसे स्प्रेड कर दें। ये देखिए हाफ में। और यहाँ पे क्या करेंगे, ये दूसरा वाला साइड ऐसे फोल्ड कर देंगे, जैसे टैको बनाते हैं ना वैसे ही इसे फोल्ड करके हल्का सा प्रेस करें। और इसके बाद आप चाहिए तो इसे ऐसे ही रोल कर ले या फिर इसके ऊपर थोड़ा सा आलू वापस रखेंगे। तो दो लेयर वाले पराठा आप बना सकते हैं। मतलब ज़्यादा आलू होता है ना तो आलू का पराठा खाने में मज़ा आ जाता है। तो यहाँ पे ये देखिए आलू का मसाला रखा मैंने और इसके बाद हम इस साइड से इसे फोल्ड कर देंगे। तो तिकोना पराठा में जैसे हम घी लगाते हैं ना, घी की जगह हमें ये आलू का मसाला लगाना है। थोड़ा सा सूखा आटा वापस लगाए इसके ऊपर और पहले ना हथेलियों से हल्का सा दबा के आप उसे चपटा कर ले, उसके बाद रोल कर ले ऐसे। रोल करते वक्त ध्यान रखें कि आलू का मसाला हर तरफ में बराबर स्प्रेड हो। ये देखिए ऐसे। जब आपको आलू ट्रांसपेरेंट होकर बाहर दिखने लगे तभी आप इसे रोल करना बंद कर दें। ये देखिए, तो यहाँ पे ना इस वाले साइड में मैंने ज़्यादा आलू नहीं भरा था क्योंकि यहाँ पे आलू रखेंगे ना तो बाहर निकलने लगेगा। तो इस वाले पार्ट को हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पे आलू नहीं है तो इसे काट के आप निकाल दें। तो इससे क्या होगा, जो पराठे हैं उसमें बराबर हर जगह आलू जो है वो दिखेगा आपको। बस इसे ऐसे थोड़ा सा शेप दे दें। तो बस हो गया ना हमारा ये आलू पराठा, वो भी डबल स्टफिंग वाली। ये देखिए आलू दिख रहा है ना आपको। तो है ना इसे आसान बनाना, कोई मेहनत नहीं है, ना आलू को भुनना है और ना कुछ करना है। बस सिंपल तरीके से आलू को मैश करें और उसके बाद ऐसे पराठे बना के इसे सेक ले। ध्यान रहे कि जब भी आप आलू का पराठा बनाएं तो आलू को भूने नहीं है। अगर आप आलू को भून के बनाएंगे ना तो आलू जो है वो सॉफ्ट हो जाता है और जब आलू सॉफ्ट रहेगा तो स्टफिंग में वो बाहर निकलने लगेगा। तो यहाँ पे ये देखिए तेल या घी लगा के आप इसे सेक लें। पराठे को सेकते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखिए। तो जब हम नॉर्मल आलू का पराठा बनाते हैं तो उसमें आलू की जो स्टफिंग करते हैं उससे ज़्यादा इसमें स्टफिंग रहती है और ये पराठा इतना सॉफ्ट रहता है ना और ज़्यादा आलू वाले मसाले के साथ खाने में मज़ा ही आ जाता है। और यहाँ पे ये देखिए आलू जो है वो साइड से ऐसे दिख रहा है, है ना, दो लेयर वाले पराठे। जब बन जाएगा ना तब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी लेयर कैसे निकलती है। तो बस ये हमारा पराठा जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए है ना, देख के बहुत टेम्पटिंग लग रहा है। तब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो इसे सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे ये दही रखा है, इसके साथ हम ये प्याज रख देंगे लच्छा वाली। तो प्याज को मैंने ऐसे राउंड शेप में काट के लाल मिर्च, नींबू और नमक डाला और कुछ भी नहीं डाला है। इसके साथ आप थोड़ा सा अचार रख दें, ये मिक्स्ड वाली। इसकी रेसिपी मैंने पोस्ट की है थोड़े दिन पहले ही, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और इसके साथ ये तवा से निकला हुआ गर्मा गर्म आलू के पराठे, हाय मतलब मुझे तो ऐसे बताते हुए भी मुंह में पानी आ रहा है। मतलब आलू पराठा एक इमोशन है, मतलब कोई कितना भी डाइट पे हो या फिर वेट लॉस स्कीम पे हो, पराठे आते ही ना सब कुछ फेल हो जाता है। मतलब मेरे साथ तो अक्सर होता है। <laughs> तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी डबल स्टफिंग वाली आलू के पराठे बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं।
तब मैं इसे ऐसे निकाल के भी दिखाती हूँ कि इसकी लेयर जो है ना वो दो तरफ से कैसे दिखेगी। तो तिकोना पराठा में तो आपको पता है कि दो लेयर दिखती है। तो यहाँ पे जब आप इसे ऐसे निकालेंगे ना तो आलू पराठा जब भी हम बनाते हैं तो कहीं आलू रहता है कहीं नहीं रहता है। इस वाले प्रोसेस में आलू एकदम हर तरफ बराबर ऐसे स्प्रेड हुआ है, ये आप देख सकते हैं। <laughs> तो यहाँ पे ये हमारा पराठा जो है वो देख के बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। और दूसरे साइड से मैं इसे वापस एक बार ऐसे करती हूँ, ये देखिए ओपन, तो ये एक साइड से खुला और ये हमारा दूसरा लेयर है ना। तो सिंगल स्टफिंग वाले तो आपने आलू पराठे बहुत खाए होंगे, डबल स्टफिंग वाले आलू के मसाले हो तो खाने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। तो यहाँ पे ना मैं जो दूसरा तरीका आपको बता रही हूँ वो एकदम ट्रेडिशनल वाले कि ऐसे लोई को हम अच्छे से रोल कर लेंगे। ये देखिए पूरी से थोड़ा सा छोटा रोल करें, उसके बाद हथेलियों में ऐसे लेके कटोरी जैसा बना ले और उसके बाद सेंटर में हम ऐसे स्टफिंग रख देंगे। अगर आप पहली बार आलू का पराठा बना रहे हैं तो मसाले जो है वो कम रखें सेंटर में। मसाला रखने के बाद हम इसे हल्का सा प्रेस करेंगे और किनारों को ऐसे हल्का सा प्रेस करते हुए एक जगह लेके आएंगे, जैसे मोदक वगैरह बनाते हैं ना वैसे ही। ये देखिए ऐसे। अगर आपको आलू के पराठे खाने पसंद है और पहले तरीके से भी नहीं बन रहा है, दूसरे तरीके से भी नहीं बन रहा है, तो सबसे सिंपल तरीका मैं आपको बताती हूँ। दो रोटियाँ रोल कर ले और उसके बीच में आलू का मसाला ऐसे स्प्रेड करके और दूसरी रोटी जो है ना उसके ऊपर ऐसे चिपका दे और ऐसे उसे प्लेट से कट कर ले, तो एकदम गोल गोल पराठे बना सकते हैं आप। वो एकदम स्कूल वाले जो लाइफ है ना, बैचलर्स लाइफ, उनके लिए। तो बस खाने से मतलब है ना, क्या शेप आता है क्या मतलब है, आलू का मसाला है, ऊपर से रोटी है, बस पराठा हमारा बन के तैयार है। तो यहाँ पे मैंने आपको दो ये वाला और एक ऐसे वर्बल वाला <laughs> तरीका जो है वो बता दिया है। तो यहाँ पे इस पराठे को भी हम सेक लेते हैं। तो गरम तवे पे हम ये पराठा डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। आलू का पराठा स्टफिंग करने के बाद भी बहुत अच्छे से फूलता है। अगर आपका आलू जो है वो दोनों साइड से दिख रहा है ना तो भी पराठे फूलते हैं, टेंशन नहीं लें। ये देखिए, बस ध्यान रहे कि जो डो लगाना है वो आपको सॉफ्ट लगाना है, तभी पराठे भी अच्छे बनेंगे, पराठे मुलायम होंगे और स्टफिंग जो है वो बाहर नहीं आएगी। ये देख रहे हैं ना आप, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि आलू का पराठा है। तो यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी आलू का पराठा, ओहो मज़ा आ गया। <laughs> तो यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी आलू का पराठा बन के तैयार है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्दियों के मौसम में आपको दही के साथ, अचार के साथ ये गर्मा गर्म आलू के पराठे मिल जाए तो फिर क्या बात है, नाश्ता हो या डिनर, आलू के पराठे हर वक्त अच्छे लगते हैं ना। और ये देखिए, तो आप इस आलू के पराठे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।